निकाय चुनाव के पहले चरण के मदान से पहले भाजपा ने सपा को बड़ा जटका दिया आज भाजपा प्रदेश अधेक्ष बोपेंदर चौधरी ने सपा के कई नेताओं को पार्टे में शामिल करवाया इनमें सबसे बड़ा नाम अखिलेश यादव के सरकार में मंत्री रह चुके हिमराज वर्मा का है जो कि 2019 में सपा के टिकेट पर पेली फीट से लोगसुभा का चुनाव भी लड़े थे सभाजवदी महिला सभाग्युपा ध्यक्ष रही शीला सिंगिटी भाजपा का दामन थांगे ये समाजवादी खेमे में भाजपा की सेंधमादी की सबसे नई तस्वीर है जो अखिलेश यादव के लिए सबसे बड़ा जटका मानी जा रही है भाजपा के प्रदेश ध्यक्ष भुपेंद चौधवी की मौजूदगी में सबपा के कई नेताओं ने भगवा राजमीती का दामन थाम लिया बाईयो भेनो भारतियंता पार्टी एक विचार से जुड़े लोग का समू है और हम लोग सब मिलकर सब कारकरता संगटित होकर सारे पार्टी के विचों को लेकर हमेशा आगे बढ़ते हैं यही हमारी तागत है और उस तागत का पढ़िणाम है कि हम लोग लगातार निरंतर हमारी समाज में स्विकारता राजनितिक द्रस्टी से अलग-अलग छेत्रों में जनता का हमें आसिरवाद और इसने मिल रहा है इस तस्वीर की एहमियत इसलिए भी ज्यादा है क्योंकि सपा नेताओं के भाजबा में शामिल होने की तस्वीर पहले चरण के मद्दान से ठीक पहले आई है जिन नेताओं ने भाजबा का दामन थामा है उनमें सबसे बड़ा नाम सपा सरकार में मंत्री रह चुके हेमराजवर्मा का है जो अखिलेश यादव के भी कदी भी बताए जाते है हेमराजवर्मा अखिलेश यादव की सरकार में राज्य मंत्री के पतपर थे पीली भीत की बरखेडा सीट से दोहस्दाद बारा में वो विधायक चुने गए थे दोहस्दाद उन्नीस में वरुन गांधी के खिलाब सपा ने उन्हें प्त्याशी बनाया भाजपा की लहर के बावजूद हेमराज वर्मा को तब 37.8 फीसदी वोट मिले थे माना जा रहा है कि पीली भीत समेत आसपास के इलाकों में पकड़ को देखते हुए भाजपा हेमराज वर्मा को बड़ी जिम्मेदारी सौंप सकती है हेमराज वर्मा के अलावा समाजवादी महिला सभागी उपाध्यक्ष शीला सिंग उन्नाव में सपा के वरिष्ट नेता विवेक सिंग पटेल, उन्नाव के गंज मुरादाबाद की ब्लॉक प्रमुक संध्या सिंग पटेल ने भी भाजपा का दामन थाम लिया है और निश्चित रूप से एक बड़ी संख्या को कि हम बढ़ता हुआ राजनितिक दल हैं, समाज में हमारी सुईकारता बढ़ रही है लखनव में आयोजीत कायक्रम में भुपेंदर चौधी ने अलग अलग शेत्रों के 72 बीडीसी और 60 ग्राम प्रधानों को भी पाटी की सदस्यता दिलाई जिसका सीधा मतलब है कि भाजपा न सिर्फ विरोधी दलों के बड़े नेताओं को साथ लाने पर काम कर रही है बलके लोकतंत्र की सबसे छोटी इकाई ग्राम पंचायत तक विरोधी दलों को जटका देने के रन नीती पर तेज़ी से कदम बढ़ा रही है एबीपी गंगा के लिए फिरोणी है एबीपी गंगा खबर आपकी जबाँ आपकी